हेलो एबरिवन, वेलकम तो मैं चैनल, आज मैं आपके लिए एक लेक आई हूँ, बहुत ही बढ़या काड़ा या हेल्थ ट्रिंग आप बोल सकते हैं, जो कि अभी के हालात के लिए तो बहुत ही ज्यादा एसेंसियल है, यह कोरोना प्रिवेंटिव तो है ही, इसके साथ साथ यह आपको बहुत सारे सेजनल बिमारियों से भी रोपताम करता है, और आप इस वीडियो को पूरा देखिए, बिल्कुल भी इसके इकमत कीजे, क्योंकि इसमें मैं बहुत सारी ऐसी जानकारी आपको देने वाली हूँ, इस ड्रिंक में मैंने इतने सारे जड़ी भूटिया जो हब्स आपके किचेन में ही मौजुद है, वही इस्तमाल किया है, लेकिन उसके इतने सारे फायदे हैं, जो आपको भी सोच नहीं सकते हैं, बच्पन में हमारी नानी दादियां जो है, हमें एक काड़ा बना के पलाय करती थी, जब भी सर्दी जुखाम जिसको भी बस थोड़ा सा उसमें मौडिफिकेशन हुआ है, एक दो चीजे और एड हुई है, बाकी तो वही तुलसी, अद्रक, लॉंग, इलैची, ये सब पहले हम लोग बना के शर्दी जुखाम में पीते ही थी, इसमें और मैंने एड किया है, थोड़ा सा सौंप, थोड़ा सा आज इंपसे वेट लॉस प्रोग्राम की तहत आप इसको इस्तमाल करना चाहते है, तो आप जीरे को राथ को एक ग्लास पानी में सोक कर दीजिये, और सुबह आप उसी पानी में ये सारा चीज डालके काड़ा बनाइए, तो आपका क्या होगा, आपका वेट लॉस भी होगा, सा इसको इंग्लिश में गुडविल भी बोलते हैं और इसका एक नाम जभी अ मरीटा करके भी ये मार्केट में मिल जाता है इसका ialah S A S Tick मिलता है A A S S Tick मिलता है इसको आप सुखा के dichtरों या साइद पाउडर भी मिलता हो, इसको आप सुखा के, अगर पेड़ हो आपके पास, आजकल नर्सरी में मिलता है, मेरे पास तो पेड़ है, मेरे पास तो ये, मेरी एक फ्रेंड ने दिया था, तब मुझे पता नी था, मुझे मेरी फ्रेंड ने प्रेजेंट किया था, गिलोई यह गायनिक प्रॉब्लम से भी छुटकारा मिलता इससे उसके बाद जिस्म को आर्थराइटिस है बॉडी पेन है उनके लिए बहुत ही गुनकारी है तो इस ड्रिंक से आपको आल परपस फाइदा होने वाला है अगर आपको कोई लेडिस प्रॉब्लम है अगर आपक वेट लॉस करना चाहते है अपने आपको तंदुर्स रखना चाहते हैं आपका इम्मूनिटी बोस्ट अप करना चाहते हैं तो हर किसी चीज के लिए आप इसको इस्तेमाल कर सकते हैं मेरी तो दिन की सुरुवात इसी ड्रिंक से होती है इसमें मैंने बनाने का तरीका अब आपको मैं बताऊंगी तो लेकिन इसमें मैंने उस टाइम में बनाते समय गुड़ नहीं डाला है तो लास्ट में जब आप इसको पिए उस टाइम में इसमें इतना सा गुड़ एड़ कर लीजिए और निम्बू का रस इसमें तो यह आपको विटाविन C की कमी को भी पूरा क चोड़ लीजिए और आपको अगर गुड़ का स्वाथ पसंद नहीं तो आप उसमें हनी भी मिक्स कर सकते हैं इसमें बस दो चाट रॉक निम्बू डालना है इसको आप किसी भी एज के बच्चे बुड़े किसी भी यंगस जो लोग जीम उपरा जाते उनके लिए भी बहुत अच्छा है इसको आप दे सकते हैं इसको सुबा शाम ले तो बहुत बढ़िया अगर नहीं शाम को ले सकते तो सुबा तो ज़रूर लेजे सबसे पहले खा आफट देख लेती है इस जिंक को मैंने कैसे बनाया है दो ब्रास में इसमें दो ग्लास पानी ले आता जिए अगर एक ग्लास बनाना दो तो दो ब्रास पानी ले नहीं यह अब युपन ले लगया शाणी चीति है इस तरी ये अध्रक के साथ एक छोका साथ पुड़ा दिलोई का डांगे लिटास कुपल दीकी निचका हो अगो वल्के ये एक लास पानी रह जाए तो लास्ट में इसको इसको पसा है खल्दी को प्रिस कर देए खल्दी एंटिसिप्रिक है ये सब आपको सब जानते हैं तो ये एलिंग का काह करता है तब इसका में के फ़गा कार कर दो तो प्रिस के बाद जलिए एक ब्रास पानी रह जाए इसको बन कर दीजिए और थोड़ी के ठकके रख दीजिए दो-ती मिनिट बाद इसको चान देजिए और इसमें कोड़ा एलाके गर्लागरा भी दीजिए आपको कैसा लगा मेरा ये रेसिप्री अगर अच्छा लगा हो तो जरूर मेरे चैनल को लाइप शेयर और सब्स्राइब कर दो झाल झाल